तो भाई लोग कैसे हो आप सब गाइस आप सभी का स्वागत है एपेक्स लेजेंड मोबाइल की एक और नहीं वीडियो में दोस्तो आज किस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ हमारा तो season 1 है वो कब end होगा हमारा battle pass कब end होगा हमारी जो rewards है वो हमको permanently मिलेंगे या फिर नहीं अगर आप सोच रहो कि ये season सिरफ 2 month के अंदर simple से end हो जाएगा भाई अब बहुत ही गलत फैमी में हो क्योंकि यार ये सब ऐसा नहीं होने वाला ये season काफी जादा different है और इन्होंने काफी जादा मैं आपको बस secret information देने वाला हूँ इस season के related तो वीडियो काफी बढ़िया होने वाली है तो वीडियो को like कर दो और बढ़ते है सिधा वीडियो पे तो सबसे पहले हम चलते हमारे rank mode के अंदर हमारा जो rank mode season 1 prime time वाला rank mode है वाँपे guys जैसी मैं आऊँगा और इसकी details अगर आप चेक करोगे season 1 की details में लिखा हूँ है ये season 2 months चलने वाला है तो guys मैं आपको बता दूँ सबसे पहले ये ऐसा कुछ simple नहीं चलने वाला है चेक करोगे वाँपे timing में लिखा हूँ है 6-15-2022 यानि की 15 July को ये season end हो जाएगा भाई उसके हिसाब से तो ये 1 month का ही time period बना और rank mode के अंदर ये 2 month का बोल रहे तो अभी ये क्या मामला चल रहा है मैं आपको explain करता हूँ यहाँपे अगर आप battle pass के rewards देखोगे battle pass के details देखोगे वाँपे इन्होंने कुछ भी time का mention नहीं किया हुआ कि season 2 month चलने वाला है या 1 month चलने वाला है तो अभी मैं आपको बता तो अगर आप battle pass के जो levels है वो देखोगे यहाँपे max to max अभी 50 हैं सिरफ अभी तो level यह 50 हैं और मैंने आपको अल्रेडी बता चुका हूँ कि official CC ने बोला था कि हमारी total level होगे 110 यानि कि यह time period खतम होने के बाद हम सबको नए levels देखने को मिलेंगे battle pass के अदर 110 तक तो वहाँपे आपका जो battle pass है वो थोड़ा बहुत आगे बढ़ जाएगा और हम सबको नए content, नई skins, नई outfits काफी सारी चीज़े देखने को मिलेंगी और season store के अंदर भी यहाँपे सिरफ 19 days ही बचे है season store को end होने के लिए यहाँपे आप time भी देख सकते हो 5.18.2022, 6.15.2022 यानि कि सिरफ एक मन्त ही, एक मन्त से भी एक आदा दिन कम ही है और हम आपे मैं आपको बता दू, अगर आप seasonal news में जाओगे या seasonal store में जाओगे, वो सब reset हो जाएगा एक मन्त के बाद, यानि कि 19 से 20 days बाद यह सब end हो जाएगा और उसके बाद हम सबको नई चीज़े देखने को मिलेगी, seasonal store के अदर seasonal store जो है थोड़ा अपग्रेट हो जाएगा यहाँ पर जैसे आप आओगे, rewards के अदर आप सबको जो batch देखने को मिलते हैं, like gold का, platinum का, diamond का, master का, predator का, वो सब सेव रहेगा, उसके साथी जो frame है वो भी सेव रहेंगे, बट जो हमारे trials हैं वो शायद वो कुछ time period के लिए ही रहे, क्योंकि आप खुद imagine करो, जब हमारा season 2 तब color भी same रहेगा trials का, but name change हो जेगा season 2, तो ऐसा करके वो क्यों उसको permanently देंगे हमें, वैसा मुझे कुछ बंदन बोला था, कि ये time period के लिए ही होते हैं, और यार ये थोड़ी देर बाद हमको दुबारा से collect करने पड़ते हैं, her season, so let's see, इसके बार में क्या होता है, trial ये तो अगले season पता चल देगा, तो मैं guys, आफ सबसे एक चीज़ शेयर करना चाता हूँ, guys, आप मुझे बताना है क्या मैं सही बोल रहा हूँ या फिर नहीं, मैं चाता हूँ कि इन्होंने rank rewards के अंदर कुछ gun skins, कुछ outfits, कुछ legend की skins एड़ करनी चाहिए, यहाँ पे नहीं तो यह simple same rewards देके तो हम बोल हो जाएंगे, हम सबको हर season कुछ नहीं गन की skin देखने को मिलने जाए, जो कि काफी अच्छी चीज रहेगी, जिससे हम बोल नहीं होंगे, same same rewards लेके, इस पर क्या opinion ने नीचे comment करके जरूर से बताना, और यार अगर आप वो वीडियो बढ़िया आएंगे, लिय नेचे हमें अठाना